Hello friend, Pratigya competition centre में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आपको पता है कि हम लोग प्रीवियस क्लास में विद्युत धारा का चैप्टर कंप्लीट कर लिए थे और हम आपको कहे थे कि हम इस नेक्स्ट क्लास में मॉक टेस्ट इसका लेकर के आएंगे। तो आज हाजिर है आपके सामने इसका मॉक टेस्ट लेकर के। तो आप मुझे थोड़ा समय दें, मैं आपको पूरा लाभ दूंगा। इसी कमिटमेंट के साथ हम अपना चैप्टर शुरू करते हैं और समय को व्यर्थ न करते हुए ये आपका पहला सवाल, ट्रांसफार्मर एक उपकरण है जो बदलता है। तो ट्रांसफार्मर के बारे में पूछा है, तो ये ध्यान रखिए जो ट्रांसफार्मर जो होता है वह एसी विद्युत धारा पे काम करता है। एसी विद्युत धारा का मतलब अल्टरनेटिंग करंट, अल्टरनेटिंग करंट को हिंदी में कहते हैं प्रत्यावर्ती धारा। क्या कहते हैं? प्रत्यावर्ती धारा। इसका काम क्या है? तो इसका काम है उच्च एसी वोल्टेज को निम्न एसी वोल्टेज में बदलने का। High AC voltage low AC voltage में बदलेगा, या फिर लो एसी वोल्टेज को लो एसी वोल्टेज उसको क्या करेगा, हाई एसी वोल्टेज में करेगा। मतलब ये दो एक दूसरे का ये क्या है, इन्वर्स है। हाई एसी वोल्टेज को लो एसी वोल्टेज में या फिर लो एसी वोल्टेज को हाई एसी वोल्टेज में कन्वर्ट करेगा। आपसे अगर पूछ दे कि बताइए ट्रांसफार्मर का रेटिंग क्या होता है, ट्रांसफार्मर का रेटिंग क्या होता है? रेटिंग करने का मतलब है कि उसके ट्रांसफार्मर का क्या पावर है उसका कैसे पता चलेगा। तो ध्यान रखिएगा उसको हमेशा किलो वोल्ट एम्पियर उस पर लिखा हुआ रहेगा कि आप इतना किलो वोल्ट एम्पियर का है या फिर इतना भी एम्पियर है। अगर किलो नहीं भी मिलेगा तो वोल्ट एम्पियर आपको जरूर मिलेगा कि ये उसका रेटिंग होता है। तो हमसे अभी क्वेश्चन पूछा है कि जो एसी जो ट्रांसफार्मर होता है वह करता क्या है। तो ऑप्शन जरा देख लेते हैं हम लोग। कहता है कि दिश, पहला ऑप्शन है दिष्ट मतलब कि डीसी करंट, दिष्ट धारा मतलब कि डायरेक्ट करंट, डीसी करंट जो बैटरी से उत्पन्न होता है, तो दिष्ट धारा को आवर्ती धारा में बदलता है, ये पहला तो गलत हो गया ऑप्शन, ऐसा नहीं करता है। आगे बोलता है निम्न दिष्ट वोल्टेज को उच्च दिष्ट वोल्टेज में कन्वर्ट करता है। निम्न दिष्ट वोल्ट मतलब कि वह लो डीसी करंट को नहीं बदलता है, वह लो एसी को बदलता है। आगे क्वेश्चन कहता है निम्न आवर्ती धारा वोल्टेज को, निम्न आवर्ती धारा वोल्टेज को उच्च आवर्ती धारा वोल्टेज में बदलता है। और डी ऑप्शन में दिया हुआ है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, तो ये भी डी ऑप्शन क्या होगा, गलत हो जाएगा। तो डिस्कशन से पता चल चुका है कि पहला का जो आंसर होगा वह सी ऑप्शन होगा। लो एसी करंट को क्या करेगा, हाई एसी करंट में चेंज करेगा, करंट में साथ साथ उसमें वोल्टेज भी लिखा हुआ है, तो इसका सी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आपसे बोलता है कि निम्नलिखित में एकीकृत परिपथ, एकीकृत परिपथ को इंग्लिश में कहते हैं इंटीग्रेटेड सर्किट, वे में कौन सा संघटक विकसित नहीं हो सकता है। मतलब कि आपसे क्वेश्चन ये पूछा है कि कौन सा ऐसा, नीचे चार ऑप्शन दिए हुए है, तो चार ऑप्शन में कौन सा ऐसा डिवाइस है जिसमें इंटीग्रेटेड सर्किट का प्रयोग नहीं होता है? क्या होता है इंटीग्रेटेड सर्किट? तो इंटीग्रेटेड सर्किट वैसा सर्किट होता है जिसके निर्माण में और गेट, एंड गेट और not gate प्रयोग होता है। तो तीन चीज से मिल करके जिसका निर्माण होता है उसको कहते हैं इंटीग्रेटेड सर्किट। तो इस हिसाब से अगर हम अपना क्वेश्चन की तरफ अगर ध्यान दें, जो पूछा था कि किसमें इंटीग्रेटेड सर्किट का प्रयोग नहीं होता है, पहला है डायोड, तो डायोड में इंटीग्रेटेड सर्किट का प्रयोग होता है। ट्रायोड में भी इंटीग्रेटेड सर्किट का प्रयोग होता है। और सी में लिखा है ट्रांसफार्मर और डी में लिखा है ट्रांजिस्टर। तो इसका ऑप्शन सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी होगा इसका सही ऑप्शन, क्योंकि ट्रांसफार्मर में इंटीग्रेटेड सर्किट का प्रयोग नहीं होता है। उसमें क्या होता है? उसमें तो कुंडली युक्त तार होते हैं, प्राइमरी कॉइल और एक होता है सेकेंडरी कॉइल। अगर आपके पास एक होता है प्राइमरी कॉइल, एक होता है सेकेंडरी कॉइल। अगर आपको हाई से लो वाला बनाना है तो पहले वाले कॉइल में जो टर्न होगा वह ज़्यादा होगा, दूसरे वाले कॉइल में जो टर्न होगा वह कम होगा। अगर जस्ट इसका उल्टा करना है तो ये भी क्या होगा, ये भी फंक्शन उलट जाएगा। तो हम लोग ट्रांसफार्मर में आईसी सर्किट का प्रयोग नहीं करते हैं, कॉइल यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कहता है कि नाभिक के चारों ओर गतिशील इलेक्ट्रॉनों तथा नाभिक के मध्य लगा आकर्षण बल क्या है? देखिए ये है आपका न्यूक्लियस नाभिक, और बाहर में इसके तरफ इलेक्ट्रॉन घूम रहा है और अंदर में है न्यूट्रॉन प्लस प्रोटॉन। तो इसके बीच में नाभिक और इलेक्ट्रॉन बाहरी कक्षा के बीच में जो आकर्षण बल लगता है उसको क्या कहते हैं? तो आप लोग कूलम्ब्स लॉ पढ़े होंगे तो आपको पता होगा K F equal to K और Q1 into Q2 by R square formula होता है, और इसको कहते हैं किसका, कूलम्ब्स लॉ इसको कहते हैं। और ये क्या कहता है, दोनों चार्ज को, मतलब दो चार्ज के बीच में लगने वाले फोर्स को हम लोग कूलम्ब लॉ से डिनोट करते हैं। अगर पूछेगा कि के क्या है तो हो जाएगा 9 गुने 10 के पावर और 19 newton metre square per coulomb square, ये हो जाएगा। ऑप्शन देख लेते हैं। पहला बोला है यांत्रिक मैकेनिकल, तो ये मैकेनिकल तो कहीं से लग नहीं रहा है, मैकेनिकल नहीं होगा। बी ऑप्शन में बोला है कि विद्युत, यानी कि इसको इलेक्ट्रिक फोर्स बोल सकते हैं, इलेक्ट्रिक फोर्स बोल सकते हैं। आगे बोलता है चुंबकीय और गुरुत्वाकर्षण, तो सबसे बेस्ट ऑप्शन क्या है, इलेक्ट्रिक फोर्स ही सबसे बेस्ट ऑप्शन है। तो तीसरा का जो सही आंसर होगा वह सी ऑप्शन के साथ सही होगा। कि निम्नलिखित में से किस तत्व की विद्युत चालकता सर्वोत्तम होगी। इसमें आपको क्या करना है, चालकता बताना है, कंडक्टेंस बताना है, किसके चालकता सर्वोत्तम होगी। आपको हम चालकता पढ़ा रखे हैं, चालकता क्या होता है आपको कमेंट में बताना है कि इसका एसआई मात्रक क्या होगा। मतलब कि जो क्या कर दे, करंट को आसानी से जाने दे अपने से होकर के।
चलिए ऑप्शन देखते हैं। तो ए ऑप्शन में कहता है कि तांबा, बी ऑप्शन में कहता है चांदी, सी ऑप्शन में कहता है जस्ता और डी ऑप्शन में कहता है सीसा। तो हमें पता है कि जो सबसे बेस्ट चालकता होता है वह चांदी का होता है और चांदी हमारा दिया हुआ है बी ऑप्शन में। अगर चांदी का चालकता ज़्यादा है तो तांबा क्यों यूज करते हैं, चांदी क्यों नहीं? तो इसका बात यह है कि यह इसमें दो कारण है। एक तो इसका प्राइस बहुत ज़्यादा होता है, तांबे जो चांदी है उसका प्राइस बहुत ज़्यादा होता है, और इसका क्या होता है, उपलब्धता भी क्या है, उपलब्धता जो है इसका जो उपलब्ध मात्रा है वह भी क्या है, कम है। तो दाम भी ज़्यादा है, उपलब्धता भी कम है, इसलिए हम लोग तांबा को ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं। लेकिन अगर कंडक्टिविटी की बात करें, चालकता की बात करें, तो चांदी का चालकता ज़्यादा होगा। नेक्स्ट में देखे हैं, नेक्स्ट आपसे पूछा है आमीटर द्वारा मापा जाता है। ये सब हम आपको पढ़ा रखे हैं क्लास में, प्रीवियस वीडियो में हम सारे सब डिस्कस कर रखे हैं। आमीटर क्या मापता है, वोल्टमीटर क्या मापता है, और साथ में हम ये भी पढ़ा रखे हैं कि अगर आदर्श वोल्टमीटर तो उसका प्रतिरोध कितना होगा, आदर्श आमीटर है तो उसका प्रतिरोध कितना होगा, सब सारा हम डिस्कस कर रखे हैं। तो देखिए आपसे पूछा है कि आमीटर द्वारा मापा जाता है वोल्टेज, विद्युत धारा, प्रतिरोध या चालकता। तो ऑब्वियस बात है जो आमीटर होता है वो विद्युत धारा को मापता है, और ये ऑप्शन किस में लिखा हुआ है, बी ऑप्शन में लिखा हुआ है। जब प्रतिरोधों का संयोजन श्रृंखला में किया जाता है तो कुल प्रतिरोध, मतलब कि जो रेसिस्टेंस है ना आपके पास, मान लीजिए कुछ रेसिस्टेंस है, मान लीजिए मेरे पास 3 रेसिस्टेंस है, अगर इन तीनों को हम श्रृंखला क्रम में जोड़ दें, ऐसे ऐसे जोड़ दें, श्रृंखला क्रम का तो इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस ही होता है, तो श्रृंखला क्रम में जोड़ देने पर तो कुल प्रतिरोध क्या होगा, जो इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस आएगा वह क्या होगा। तो ऑब्वियस बात है जब तीनों को आपस में जोड़िएगा तो इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस क्या होगा, बढ़ेगा। ये सब हम आपको डिस्कस कर रखे हैं जब क्लास में पढ़ाए हैं, जो वीडियो अपलोडेड है उसमें हम सारा डिस्कस कर रखे हैं। तो चलते हैं किसमें ऑप्शन सही देखते हैं। पहला ऑप्शन है ए बढ़ेगी घटेगी, और सी में दिखा हुआ है कि सामान बनी रहेगी और उपयुक्त में से कोई नहीं। इसमें कोई डाउट नहीं है, सीधा सी बात है कि इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस जब निकालेंगे तो इसका प्रतिरोध क्या होगा, बढ़ेगा। और अगर यही चीज़ समानांतर प्रतिरोध के लिए अगर बोल देता कि सभी प्रतिरोधों को क्या किया है, समानांतर क्रम में जोड़ दिया है, तो पता है आपके पास क्या हो जाता है, ये घटेगा। प्रतिरोधों का पूछा है कि प्रतिरोधों का एसआई या अंतर्राष्ट्रीय मात्रक क्या है। तो आपको लग रहा हो कि ऐसा प्रतिरोध का एसआई मात्रक, ये सब तो बहुत आसान सा सवाल है, पर ध्यान रखिए अगर एग्जाम में ये क्वेश्चन गलत हो जाता है आपसे तो इससे ज़्यादा हार्ड और कोई प्रश्न नहीं होगा। इसलिए आसान सवालों को आसान न समझ करके उसके वैल्यू को समझना चाहिए कि वो इंपॉर्टेंट कितना है। प्रतिरोध का एसआई मात्रक पूछा तो हम तो आपको बता रखे हैं। ऑप्शन देख लेते हैं। ए में लिखा हुआ है, ए ऑप्शन में लिखा हुआ है ओम, बी में फैराडे, सी में हेनरी और डी में लिखा है वेबर। तो आपको पता है प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है, ओम होता है, और वो जो ओम है ना वो ऑप्शन ए में लिखा है। अगर हम फैराडे का बात करें, फैराडे फैराडे ये आपका धारिता का एसआई मात्रक होता है। ये क्या होता है? ये होता है कैपेसिटेंस। कैपेसिटेंस क्या करता है? जब आप मोबाइल के बैटरी को चार्ज करते हैं ना, तो चार्ज कहाँ जाकर स्टोर होता है? वह कैपेसिटर में ही तो जाकर स्टोर होता है। धारिता को इंग्लिश में कैपेसिटर कहते हैं। तो वहीं पर क्या होता है, जाकर के चार्ज स्टोर हो जाता है। और इसी धारिता का एसआई मात्रक क्या है? फैराडे है। C by V और C equal to Q into V। तो यही आपका कैपेसिटेंस का फॉर्मूला।
आपको बता दें कि विद्युत मोटर कहाँ कहाँ यूज होता है। देखिए आपका पंखा, जहाँ भी किसी चीज़ को रोटेट करने का काम होता है वहाँ पर सब जगह आपका विद्युत मोटर लगा हुआ है। जैसे पंखा घूम रहा है वहाँ भी विद्युत मोटर है। आप अपने घर में कूलर लगा है उसका फैन घूम रहा है, वो भी वहाँ भी आपका विद्युत मोटर है। अब सीडी लगा है उसमें देखते हैं डिस्क घूमता है, वहाँ भी आपका विद्युत मोटर लगा हुआ है। आपके घर में मिक्सी है मसाला पीसने वाला, उसमें भी आपका विद्युत मोटर है। तो कहा था कि विद्युत मोटर डैश, डैश मतलब खाली जगह, डैश ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है। तो आपको ध्यान होगा इन सभी डिवाइस का जिसका भी हम नाम लिए उन सभी में आप सबसे पहले विद्युत धारा को देते हैं, और विद्युत धारा कौन सा हुआ? विद्युत ऊर्जा हुआ। विद्युत धारा देते हैं उसके बाद ही वो फंक्शन करता है। इसका मतलब विद्युत मोटर विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। अब ऑप्शन हम लोग देख लेते हैं। ऑप्शन में ए है ध्वनि ऊर्जा को यांत्रिक में बदलता, कभी नहीं। यांत्रिक को यांत्रिक में नहीं बदलता है, ऐसा नहीं हो सकता है। रासायनिक को भी नहीं। हाँ, डी में लिखा हुआ है विद्युत, तो विद्युत ऊर्जा को क्या करेगा? इस तरह से आपका इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा विद्युत। किसमें लिखा था? विद्युत या ऑप्शन डी में लिखा हुआ है। तो इस तरह से इसका आंसर होगा डी।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछता है कि किस नियम के अनुसार जंक्शन या संयोजन युक्ति में प्रवेशित कुल विद्युत धारा जंक्शन या संयोजन युक्ति से निर्गत कुल विद्युत धारा के बराबर होगी।
तो आप लोग पढ़े होंगे, एक नियम पढ़े होंगे, Kirchhoff's law. Kirchhoff's law, Kirchhoff's law का जो नियम है वह देखे हैं। देखिए किरचॉफ्स का पहला नियम कहता है कि किसी भी जंक्शन पर आने वाली कुल विद्युत धारा, किसी भी जंक्शन पर आने वाली कुल विद्युत धारा उस जंक्शन से निकलने वाले कुल विद्युत धारा के योग के बराबर होगा। जैसे कि देखिए ये मान लीजिए कि यहाँ पे तार ऐसे से आया हुआ है और यहाँ से इस तरह से 3 वायर जा रहा है। ये है निर्गत करंट और ये है आने वाली करंट, और ये है 3 एम्पियर और ये है मान लीजिए 5 एम्पियर। तो देखिए तो एंट्री करने वाला कितना एम्पियर करंट हो रहा है, तो 5 एम्पियर प्लस 3 एम्पियर, टोटल कितना एम्पियर आ रहा है? 8 एम्पियर। तो ये इस तरह से निर्गत होगा कि सारे का जोड़ने पर आपको 8 एम्पियर आना चाहिए। तो इस तरह से मान लेते हैं कि हम क्या हो जाएगा, इसका 6 एम्पियर, इसका 1 एम्पियर, इसका 1 एम्पियर। तो इस तरह से अगर आप तीनों एम्पियर को जोड़िएगा तो वापस कितना हो जाएगा, 6 7 8, वापस 8 एम्पियर होगा। तो इसको कहते हैं किरचॉफ्स लॉ। कौन सा नियम कहते हैं? तो यही पूछा है कि किसी विद्युत जंक्शन में आने वाली कुल विद्युत धारा और उसी जंक्शन से जाने वाली कुल विद्युत धारा का योग बराबर होता है। यह कौन सा नियम है? तो यह किरचॉफ्स का नियम है।
तो 11 का जो ऑप्शन में अगर हम लोग देखें तो लेंज का नियम नहीं, हुक का नियम नहीं, ओम का नियम नहीं और किरचॉफ का नियम, यस, ऑप्शन डी इसका राइट ऑप्शन होगा। ये तो पहला नियम होगा। अगर आप चाहते हैं इसका दूसरा नियम भी लिखें, किसी बंद परिपथ में कुल विभवांतर का जो सम होगा वह जीरो के बराबर होगा। टोटल वोल्टेज उसमें जो यूज हो रहा है और फाइनल किसके बराबर हो जाएगा, जीरो के बराबर हो जाएगा। इसमें आप एक बात ये भी ध्यान रखेंगे कि आपका जो ये वाला जो फर्स्ट लॉ है या आवेश संरक्षण पर आधारित है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर पूछे जाते हैं। यह किस पर आधारित है? ये आवेश संरक्षण पर, कंजर्वेशन ऑफ चार्ज पर आधारित है ये। और ये दूसरा नियम है यह ऊर्जा संरक्षण पर आधारित है। और दोनों का स्टेटमेंट याद रखना है कि आने वाले विद्युत धारा जाने वाले विद्युत धारा बराबर होती है। और इसमें किसी भी बंद परिपथ में आपको ध्यान रखना है परिपथ बंद होना चाहिए और उस बंद परिपथ में टोटल पोटेंशियल ड्रॉप जीरो के बराबर होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि किसके कथानुसार किसी बंद परिपथ में प्रवेशित या उत्पन्न विद्युत चुंबकीय बल उस परिपथ से प्रवाहित चुंबकीय फ्लक्स के परिवर्तन की दर के समानांतर अथवा बराबर होता है। देखिए विद्युत धारा उत्पन्न करने का तरीका है, आपको पता होना चाहिए चुंबकीय फ्लक्स जो होता है वह ये कोई क्लोज सरफेस है, इसका नंबर ऑफ टर्न और इसमें कितना मैग्नेटिक फील्ड जा रहा है, इसका एरिया कितना है, ये दोनों आपको पता होना चाहिए। और इसका इस दोनों के बीच में कितना एंगल है। मैग्नेटिक फील्ड क्या है, ये कोई क्लोज सरफेस है, ये क्या है, ये कोई क्लोज सरफेस है, मतलब कि कोई बंद परिपथ है ये। अब बंद परिपथ होगा तो कुछ तो एरिया कवर कर रहा होगा ये, और इसमें क्या हो रहा है इसमें, और आपको क्या इसमें विद्युत धारा हमको प्रवाहित करना है, पहले से प्रवाहित नहीं हो रहा है, ठीक है। तो देखिए और चुंबकीय फ्लक्स तो पार हो रहा है ना इसमें से, तो ये मान लीजिए चुंबकीय फ्लक्स है, मैग्नेटिक फील्ड बी है, और इसका डायरेक्शन एंगल कितना बना रहा है, तो ये देखिए ये जो है ये आपका क्षेत्रफल है और इसका जो डायरेक्शन है वो कुछ इस तरह से दिख रहा है, और इसके बीच में जो एंगल दिख रहा है वो है थीटा। क्या है, एक एंगल है, थीटा है, और ये क्या है, कोई क्लोज सरफेस है। इसमें अगर चुंबकीय फ्लक्स की बात किया जाए तो ये हो जाएगा आपका BA cos theta, और इसी में अगर रेट ऑफ चेंज लगा दे, मतलब d phi by dt कर दे, तो यही आपका क्या है, यही आपका EMF है, या फिर वोल्टेज अगर आ गया तो ऑब्वियस बात है वोल्टेज आएगा तो करंट भी आएगा। और इसको क्या कहते हैं पता है, इसको कहते हैं फैराडे का नियम। इसको क्या कहते हैं, फैराडे का नियम। वही फैराडे जो जनरेटर का निर्माण किया है। आपसे पूछा जनरेटर कौन बनाया है? फैराडे। तो देखते हैं क्वेश्चन में क्या क्या लिखा हुआ है। कहता है लेंज का नियम, लेंज का नियम ये नहीं होगा, लेंज का नियम कुछ और कहता है, उसको हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे। हुक का नियम नहीं, ओम का नियम नहीं, फैराडे का नियम यस। इसका जो सही आंसर होगा ये डी होगा। अगर कोई आपके पास डाउट रह जाता है या कुछ आप अतिरिक्त जानकारी चाहते हैं तो हमें कमेंट में लिख करके जरूर से जरूर बताएं, हम उस कमेंट को नेक्स्ट क्वेश्चन में लेंगे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। कहता है भौतिक राशि, भौतिक राशि मतलब कोई फिजिकल क्वांटिटी है उसका नाम है कोई भौतिक राशि। भौतिक राशि धारिता की मात्रात्मक इकाई क्या होती है? धारिता की जस्ट अभी अभी कुछ समय पहले डिस्कस हुआ है, कैपेसिटेंस। धारिता मतलब क्या? कैपेसिटेंस, और कैपेसिटेंस का मात्रा क्या होता है? तो फैराडे होता है, ये जस्ट अभी डिस्कस हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा है कि भौतिक राशि इंडक्टेंस, कभी देखे हैं ऐसे इस तरह से कॉइल, तो ये जो कॉइल होता है यही आपका क्या है? इंडक्टेंस है। और इसका एसआई मात्रक क्या होता है? हेनरी। इसका जो भी मात्रक होता है वह हेनरी होता है। तो देखते हैं ऑप्शन किस में लिखा हुआ है। ए में लिखा हुआ है वेबर, बी में लिखा हुआ है फैराडे, सी में हेनरी और डी में टेस्ला। तो ऑब्वियस बात है इसका जो मात्रक हो जाएगा क्या हो जाएगा? हेनरी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा है कि विद्युत प्रतिबाधा, और यहाँ पर जो लिखा है ना वह इम्पीडेंस लिखा है। इम्पीडेंस कुछ और नहीं है, यह प्रतिरोध ही है। ऐसे कैसे हो गया? प्रतिरोध तो रेसिस्टेंस होता है। तो देखिए जब सर्किट में, जब विद्युत परिपथ में केवल ये वाला प्रतिरोध हो, रेसिस्टेंस हो, तब हम वहाँ पर प्रतिरोध, रेसिस्टेंस को डायरेक्ट प्रतिरोध कहते हैं। लेकिन जब यही सर्किट में आपका कैपेसिटर भी उपस्थित हो, इंडक्टर भी उपस्थित हो, ये वाला इंडक्टेंस ये वाला उपस्थित हो, और साथ में प्रतिरोध भी उपस्थित हो, तो इन तीनों का जब प्रतिरोध निकालते हैं तो वहाँ पर उस प्रतिरोध को हम इम्पीडेंस कहते हैं। तो देखें प्रतिरोध कुछ और नहीं बल्कि इम्पीडेंस ही है। और चलिए ऑप्शन देख लेते हैं। ए में लिखा है ओम, अब प्रतिरोध है तो क्या मात्रक होगा? ओम ही मात्रक होगा, हेनरी होगा नहीं, टेस्ला होगा नहीं, और हर्ट्ज होगा नहीं। तो यहाँ से बनता है option A is the right option. Next question में आपसे पूछा है आवेशित चालक में, आवेशित चालक में मतलब कोई पदार्थ है जिसमें क्या हुआ है, उस पर कुछ चार्ज डाला गया है, मतलब कि ये कोई कंडक्टर है और इसमें क्या हुआ है, कुछ चार्ज रखा गया है, 5 किलो 6 किलो इस पर डाला गया है। तो वो जो चार्ज होगा वो कहाँ पर जाकर के रुकेगा? क्या सरफेस के अंदर चला जाएगा? ऑप्शन देख ले। केंद्र, आवेशित चालक में विद्युत चार्ज कहाँ उपस्थित होता है? केंद्र पर, मतलब यहाँ सेंटर पे। उसके बाद कहता है वस्तु चालक के बाहर, वस्तु या चालक के बाहर, यानी कि बाहर इधर।
आगे आता है कि वस्तु की प्रकृति पर निर्भर करता है, वस्तु कैसा होगा इस पर निर्भर करता है। और सी ऑप्शन देखिए वस्तु की बाहरी सतह पर। अगर कोई भी चालक पदार्थ है और उस पर कोई इस पर चार्ज दिया गया है तो ये क्या होगा, इसके टोटल सरफेस पे बाहर का जो सरफेस दिख रहा है ना, यहाँ पर जाकर के ये आवेशित होगा। का मतलब कहा कि इधर कहीं बाहर होगा, उससे ज़्यादा सही ऑप्शन लिखा हुआ है कि वस्तु की बाहरी सतह पर, उसमें डायरेक्ट सतह लिखा हुआ है, इसलिए हम ऑप्शन डी के साथ जाएंगे। ये बेस्ट एक्सप्लेनेशन दे रहा है वस्तु के बाहरी सतह पर। आपसे बोला भी है कि आवेशित चालक में, क्वेश्चन में भी बोला है आवेशित चालक में, तो आवेशित जब चालक होगा तो वो बाहरी सतह पर होगा। यदि विद्युत प्रतिरोध को कम करना हो, क्या करना है, विद्युत प्रतिरोध को कम करना हो तो युक्ति में एक बड़ी संख्या में प्रतिरोध को कैसे जोड़ा जाना चाहिए। अगर हमारे पास बहुत सारा प्रतिरोध है और उस प्रतिरोधों का कम करना है तो युक्ति को कैसे जोड़ेंगे, तो हम आपको ये तो बता रखे हैं कि अगर हमको प्रतिरोध कम करना है तो हम लोग समानांतर क्रम में जोड़ते हैं इस वाले फॉर्मूला से, और इस वाले फॉर्मूला से क्या होता है, समतुल्य प्रतिरोध क्या होता है, कम ही आता है। तो ऑब्वियस सी बात है समानांतर क्रम में जोड़ा जाएगा। देख लेते हैं ऑप्शन, ऑप्शन लिखा हुआ है बी ऑप्शन में लिखा हुआ है, तो हम लोग जाएंगे इसके साथ बी ऑप्शन के साथ जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कहता है विद्युत हीटर या मापक, क्या विद्युत हीटर या तापक में प्रयुक्त कुंडली में प्रयुक्त होता है? तो उसका जो विद्युत हीटर होता है उसका कुंडली जो बनाते हैं, ठीक है, ये कुंडली जो बनाया गया है इस तरह से आपका क्या होगा, संयोजन होगा आगे इस तरह से, तो इस आप क्या श्रेणी क्रम में जुड़ा हुआ होता है। तो पूछा कि जो कुंडली आप बनाए हैं ना, यह किसका किसका होता है, तो ये तो नाइक्रोम का होता है। और पता है इस नाइक्रोम में ये सब हम बता रखे हैं, बताए हैं आपको, हीटर पढ़ाए हैं, उसमें सारा पढ़ाए हैं। तो इसमें क्या होता है, निकेल होता है और क्रोमियम होता है, निकेल होता है और क्रोमियम होता है। तो ऑप्शन देख लेते हैं कि किसमें लिखा हुआ है नाइक्रोम। ऑप्शन ए में लिखा है टंगस्टन, टंगस्टन तो फिलामेंट बनाने में प्रयुक्त होता है, और बी में लिखा है नाइक्रोम, सी में लिखा है कांसा, और बी में लिखा है, डी में लिखा है इस्पात। तो सब बेस्ट ऑप्शन कौन होगा, बी, जो इसमें क्या लिखा है, नाइक्रोम लिखा है। कितना ऑप्शन, बी ऑप्शन नाइक्रोम। और अगर हम लोग बात करें इन दोनों का परसेंटेज, तो देखिए ये जो क्रोमियम है वो आपका 20% और निकल जो होगा वो आपका 80% होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से पूछा है कि वैद्युतीय में आईसी का पूरा नाम क्या है। जो वैद्युत अभी हम लोग कुछ देर पहले डिस्कस किए थे, आईसी, आईसी का मतलब क्या, इंटीग्रेटेड सर्किट, ये होता है इसका पूरा नाम। इंटीग्रेटेड मतलब कि एकीकृत या समन्वित परिपथ। और चलिए ऑप्शन देखते हैं, आंतरिक परिपथ, मुक्त परिपथ, एकीकृत या समन्वित परिपथ, या फिर संग्रहित या अंतर्निहित परिपथ। तो एकीकृत या समन्वित परिपथ इसका ऑप्शन हो जाएगा, जो बेस्ट ऑप्शन है वह सी ऑप्शन। इस क्वेश्चन आपसे पूछा है निम्नलिखित में किस पदार्थ का प्रतिरोध तापमान बढ़ने के साथ साथ घटता जाता है। आपको बता रखे हैं कि अगर आपके पास कोई चालक पदार्थ है, अगर आप इसका तापमान बढ़ाइएगा, क्या करिएगा, तापमान को इंक्रीज करिएगा, तो इसका क्या होगा, प्रतिरोध भी बढ़ता जाएगा। ठीक है। और हम आपने दूसरा बात ये भी बताया है कि अगर आपके पास कोई अर्धचालक है, क्या है, कोई अर्धचालक है, इसका अगर तापमान बढ़ाइएगा, ठीक है, इसका तापमान क्या क्या बढ़ाया गया है, तो इसका क्या होगा, प्रतिरोध घटता जाएगा। ऑप्शन देख लेते हैं। पहले में लिखा है विशुद्ध सिलिकॉन, सिलिकॉन लिखा है, और बी में लिखा है तांबा, डी और सी में लिखा है नाइक्रोम, और डी में लिखा है प्लेटिनम। तो देखिए ऑप्शन बी, सी और डी, ये तीनों के तीनों जो नाम है वह धातु के नाम है। और आपको बता रखे हैं कि जो चालक होते हैं उनका तापमान बढ़ाने पर प्रतिरोध बढ़ता है। आपसे पूछा है कि तापमान घटता किसका है, तो विशुद्ध सिलिकॉन का। तो इस तरह से हमने 20 क्वेश्चंस का डिस्कशन कर रखा है, कर लिया, और उम्मीद है ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा और आप इसे लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। हम लोग नेक्स्ट क्लास में इसी तरह से नेक्स्ट क्लास में विगत वर्षों में जो पूछे गए हैं सवाल, फिर से एक मॉक टेस्ट लाएंगे, और अभी हमारा मॉक टेस्ट एक दो क्लास और चलेगा। तो हमारे वीडियो के साथ बने रहें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कमेंट करें, और कोई डाउट रह जाता है तो हमारे वीडियो में कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। और जो स्टूडेंट को नहीं मिल पाता है प्लेलिस्ट, जिन स्टूडेंट को हमारा वीडियो नहीं मिलता तो वो PRATIGYA COMPETITION CENTRE लिख करके टाइप करें और प्लेलिस्ट में जा करके देखें, वहाँ पर सारा वीडियो अपलोडेड है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए मॉक टेस्ट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।